दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लेके आए हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस, यानी बायोकेमिस्ट्री क्लिनिकल पैथोलॉजी की इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस लेके सामने आ गए हैं। तो दोस्तों बिना देरी किए जल्दी से इस वीडियो को देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कार्बोहाइड्रेट। तो दोस्तों कार्बोहाइड्रेट्स की डेफिनेशन क्या होती है वो इस वीडियो के माध्यम से हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। तो कार्बोहाइड्रेट्स वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट्स वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं जिनका सामान्य सूत्र C N H two O का होल एन होता है। क्या होता है? जिनका सामान्य सूत्र होता है C N H two O का होल एन। ये कार्बन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन से मिलकर बने होते हैं। क्या बने होते हैं? जो कार्बोहाइड्रेट हैं उनमें कार्बन, हाइड्रोजन और, और ऑक्सीजन कंपाउंड्स पाए जाते हैं। तो जिनमें ये ऑक्सीजन और हाइड्रोजन परमाणु का अनुपात दो अनुपात एक होता है। जिनमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का जो परमाणु अनुपात है वो दो अनुपात एक होता है। तो कार्बोहाइड्रेट को कार्बन को जो कार्बोहाइड्रेट है वो कार्बन के हाइड्रेट्स के रूप में माना जाता है, यानी कार्बोहाइड्रेट्स को कार्बन के हाइड्रेट्स के रूप में माना जाता है। तो कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा का प्रमुख प्राथमिक स्रोत होता है। तो ऊर्जा होती है, जो एनर्जी होती है, उसका एक प्रमुख प्राथमिक स्रोत होता है क्या? कार्बोहाइड्रेट। तो दोस्तों और इसमें थोड़ा सा देख लेते हैं तो ये डेफिनेशन हमारी कंप्लीट हो जाएगी। तो दोस्तों इसमें है कार्बोहाइड्रेट्स में निम्न फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं, यानी जो फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं, कार्यात्मक समूह होते हैं, तो वो कौन कौन से होते हैं? पहला होता है अल्कोहलिक हाइड्रोक्सिल ग्रुप, यानी कि सिंगल बॉन्ड ओ एच। अगर आपको दिख जाए ऐसे एम सी क्यूज में पूछ लेता है कि उसमें कितने फंक्शनल ग्रुप होते हैं, तो तीन होते हैं, ये आपको बताने हैं। अगर ऐसे पूछा है कि कि अल्कोहलिक हाइड्रोक्सिल ग्रुप में क्या होता है, तो सिंगल बॉन्ड ओ एच। और सेकंड होता है एल्डिहाइड ग्रुप, यानी single bond C H O. और कीटोन ग्रुप होता है जो सी से सी डबल बॉन्ड ओ और सिंगल बॉन्ड इधर उधर लगे रहते हैं। तो दोस्तों ये हो गया तुम्हारा कार्बोहाइड्रेट्स। जल्दी से देख लेते हैं एमिनो एसिड्स, यानी अमीनो एसिड्स की डेफिनेशन क्या होती है। तो अमीनो एसिड्स सामान्यतः प्रोटीन में बीस अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं। सामान्यतः क्या होता है कि जो प्रोटीन होती है उसमें बीस अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं। ये बीस अमीनो एसिड्स पेप्टाइड बॉन्ड के माध्यम से एक साथ जुड़े हुए होते हैं। जो बीस अमीनो एसिड्स होते हैं वो पेप्टाइड बॉन्ड के माध्यम से एक साथ जुड़े हुए होते हैं, जिससे पेप्टाइड चेन्स और प्रोटीन का निर्माण होता है। तो उससे क्या होता है कि पेप्टाइड चेन और प्रोटीन का निर्माण होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, इसी में अभी जो होता है जो पचास से कम अमीनो एसिड्स वाली चेन्स होती है, यानी पचास से कम अमीनो एसिड्स वाली चेन को पेप्टाइड्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेप्टाइड्स कहा जाता है। वहीं पचास से अधिक अमीनो एसिड्स वाली चेन्स को प्रोटीन कहा जाता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें एम सी क्यूज वगैरह पूछ सकता है और इस डेफिनेशन के माध्यम से आप जो सिंपल डेफिनेशन है एक तरह से आप समझ सकते हैं। जो पचास से अधिक अमीनो एसिड वाली चेन्स को क्या कहा जाता है? प्रोटीन कहा जाता है। और पचास से कम वाल अमीनो एसिड वाली चेन्स को पेप्टाइड्स कहा जाता है। तो पच्चीस से अधिक अमीनो एसिड्स के साथ एक अमीनो एसिड श्रृंखला को एक पॉलीपेप्टाइड्स कहा जाता है। Example insulin, hormone, E T C. तो दोस्तों इसमें हमने देखी अमीनो एसिड्स की डेफिनेशन। तो नेक्स्ट है लिपिड्स। तो लिपिड्स क्या होते हैं उसकी डेफिनेशन जल्दी से देख लेते हैं। तो lipid word Greek word lipose से लिया गया है, यानी लाइपोज से लिपिड वर्ड को लिया गया है, जो एक ग्रीक वर्ड है जिसका अर्थ होता है फैट। ये सभी पौधों और जंतु कोशिकाओं में उपस्थित रहता है। क्या जो लिपिड होता है वो सभी पौधों और जंतु कोशिकाओं में उपस्थित रहता है, विद्यमान रहता है। इनका नेचर वैक्सी, ग्रीसी अथवा ऑयली होता है। ठीक है, तो वैक्सी होता है मोमी, ग्रीसी होता है तुम्हारा ग्रीसी, ऑयली होता है चिकना। ठीक है, तो ये होता है इसका नेचर होता है। तो लिपिड नेचर में जो लिपिड नेचर होता है इनका, तो लिपिड नेचर में हाइड्रोफोबिक होते हैं। जो ये लिपिड्स होते हैं ये नेचर में क्या होते हैं, हाइड्रोफोबिक होते हैं। हाइड्रोफोबिक का मतलब होता है ये जल में अघुलनशील होते हैं, ये जल में घुलते नहीं हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि आगे भी देख दिया गया है कि ये जल में अघुलनशील होते हैं, यानी इनसॉल्यूबल होते हैं, जल में सॉल्यूबल नहीं होते। ये कोशिका मेम्ब्रेन में प्रेजेंस होते हैं। ये उच्च ऊर्जा का मान का स्रोत होता है, यानी उच्च ऊर्जा मान का स्रोत होता है। इसलिए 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 आहार के महत्वपूर्ण घटक हैं लिपिड्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? ये लिपिड्स कहलाते हैं, जो आहार के महत्वपूर्ण घटक हैं होते हैं। ठीक है, क्या कहलाते हैं? लिपिड्स कहलाते हैं। जल्दी से देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है? Nucleic acid. तो न्यूक्लिक एसिड क्या होते हैं जल्दी से देख लेते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या होती है। तो nucleic acid D N A and R N A, तो न्यूक्लियोटाइड सब यूनिट्स को पॉलीमराइजेशन द्वारा बनते हैं। जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं न्यूक्लियोटाइड सब यूनिट्स के पॉलीमराइजेशन द्वारा इनका निर्माण होता है। तो न्यूक्लियोटाइड से एक राइबो राइबोज शुगर यानी राइबोज शर्करा, एक नाइट्रोजनी क्षार और फॉस्फेट ग्रुप से बने होते हैं। कौन? न्यूक्लियोटाइड्स। तो न्यूक्लियोटाइड्स किससे बने होते हैं? राइबोज राइबोज शर्करा और नाइट्रोजनी क्षार और फॉस्फेट ग्रुप के बने होते हैं। किससे? फॉस्फेट ग्रुप से बने होते हैं। तो नेक्स्ट है उसी में डी एन ए। डी एन ए की जो शॉर्ट फॉर्म है इसे मतलब फुल फॉर्म में बोलते हैं तो deoxyribonucleic acid and R N A ribonucleic acid, यानी डी एन ए और आर एन ए दो प्रकार के न्यूक्लिक एसिड होते हैं। किस प्रकार के? यानी दो प्रकार के न्यूक्लिक एसिड होते हैं जो आनुवांशिक जानकारी के स्रोत और वाहक के रूप में कार्य करते हैं। ठीक है, जो डी एन ए और आर एन ए हैं वो आनुवांशिक जानकारी के स्रोत और वाहक के रूप में कार्य करते हैं। जॉन फ्रेडरिक मिशर ने अठारह सौ उनहत्तर में यानी अठारह सौ उनासी में डी एन ए की खोज की थी। किसकी खोज की थी? डी एन ए की खोज की थी। अब देख लेते हैं जल्दी से एंजाइम्स। तो एंजाइम्स क्या होते हैं? एंजाइम शब्द को ग्रीक से लिया गया है, यानी जो ग्रीक है वहाँ से लिया गया है एंजाइम शब्द को, जिसका अर्थ होता है इन ईस्ट, यानी कि ईस्ट में, क्योंकि ईस्ट सेल्स लिविंग ऑर्गेनिज्म में एंजाइम एक्टिविटी को प्रकट करने वाली पहली थी। ठीक है, जो यीस्ट है वो सेल्स में, यानी जो यीस्ट सेल्स लिविंग ऑर्गेनिज्म में एंजाइम एक्टिविटी को प्रकट करने वाली पहली थी। अगर एंजाइम को गर्म कर दिया जाए तो इसकी संरचना विकृत हो जाती है, तो इसका जो स्ट्रक्चर है वो विकृत हो जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप यानी एज ए रिजल्ट क्या देखने को मिलता है कि जो एंजाइम की एक्टिविटी होती है, एंजाइम की गतिविधि होती है, उसका नुकसान होता है, जो आमतौर पर तापमान से जुड़ा हुआ होता है। किससे जुड़ा हुआ होता है? तापमान से जुड़ा हुआ होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने देखी क्या देखे, इस वीडियो में हमने देखे इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस ऑफ बायोकेमिस्ट्री। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों। तो दोस्तों पार्ट टू भी हम जल्द ही आपके साथ डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।